नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे चैनल examatic study पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे गणित की ट्रिक, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपकी पांच ट्रिक लेकर आया हूं। अगर आपने ये ट्रिक कर ली तो दोस्तों आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों जो ये आपकी ट्रिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी आपके एग्जाम आने वाले हैं गणित की ट्रिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने प्यारे चैनल examatic study पर। आप वीडियो को सपोर्ट करते हुए चलेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। तो गाइज देख लेते हैं क्या-क्या सवाल है आपके। तो गाइज ये आपके पांच ट्रिक रहेंगे जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। पहली ट्रिक आपके सामने है, यदि ए की आय, यदि ए की 35% आय बी की 25% आय के बराबर हो तो ए और बी की आय का अनुपात क्या होगा, आपको बताना है। आपको करना क्या है, चार ऑप्शन आपके सामने है। इसने बोला है ए की पच-, ए की 35% आय, आगे क्या बोला है, बी की 25% आय। तो गाइज ये आपस में बराबर है 25%, परसेंट के लिए नीचे 100 लगा लेंगे, इसने ये बोला है, ठीक है। तो 100 से 100 कट जाएगा, ये आपका क्या निकल के आएगा, 5 से काटेंगे, पाँच सते पैंतीस और पाँच पंजे पच्चीस। तो गाइज आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, आप आराम से कर सकते थे। अब आपको आंसर कैसे लगाना है, देखो ए के सामने क्या है, ए के सामने है 5, बी के सामने क्या है 7। तो दोस्तों ए के सामने क्या है, अगर ए रेशो बी करेंगे हम, ए और बी की आय का अनुपात निकालना है, ए के सामने है 5 तो 5 यहाँ पर रख देंगे और बी के सामने क्या है 7 तो यहाँ पर रख देंगे। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन, बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा, यानी पाँच अनुपात सात, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस आपको इतना ही काम करना था तो आपका राइट आंसर निकल आएगा, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, अगला, अगली ट्रिक भी देख लेते हैं। एक ट्रिक आ-, दोस्तों आपकी ये भी काफ़ी आसान है। दो अंकों की एक संख्या इस प्रकार है कि उनका गुणनफल 8 है, यदि संख्या में 18 जोड़ दिया जाए तो संख्या उलट जाती है। अब देखो चार ऑप्शन है, ऑप्शन से करेंगे, आपको देखने से पता चला है आ-, 8 का गुणनफल है, मतलब जो ये संख्या दी गई है ये 8 का गुणनफल है, ठीक है। और आपको बोला है यदि संख्या में 18 जोड़ दिया जाता है तो संख्या उलट जाती है। अब देखो जब पहली संख्या में आप 18 जोड़ोगे तो कितना, 18 जोड़ने पे उलट जाती है, कि उलटने का मतलब क्या हो गया, एक आठ को एक आठ उलट के क्या हो जाएगी आठ एक, ठीक है। अब आप लोग देखो जब आप इसमें इसको जोड़ रहे हो तो क्या 81 बन रहा है, नहीं बन रहा, क्योंकि 18 और 18 आपके होते हैं 36, तो ये तो आपका राइट आंसर नहीं होगा। बी ऑप्शन चेक करेंगे, जब आप लोग इसमें अठारह जोड़ोगे तो संख्या उलट जाती है, यानी ये आपकी चौबीस हो जाएगी। लेकिन इन दोनों को जोड़ने पर तो चौबीस कभी नहीं आएगा, ये भी राइट आंसर नहीं होगा। इस वाले में करेंगे अठारह जोड़ेंगे तो ये आपका अठारह हो जाना चाहिए, क्योंकि संख्या उलट जाती है। इक्यासी का हो जाएगा अठारह। तो दोस्तों जोड़ के देखो, इक्यासी और अठारह आपके कभी अठारह नहीं होंगे, ये भी राइट आंसर नहीं होगा। तो गाइस बचा ये, आप इसमें देख लो जोड़ के अठारह, चौबीस में अठारह जोड़ोगे तो कितना आएगा, ये आएगा आपका बयालीस। और दोस्तों चौबीस का उल्टा क्या हो जाएगा, बयालीस। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। बस आपको इतना काम करना था, आपका राइट आंसर निकल आएगा। अगला भी देख लेते हैं कैसे करना है। तो गाइस ट्रिक नंबर थ्री, छत्तीस विद्यार्थियों को औसतन बावन अंक प्राप्त हुए। मतलब छत्तीस विद्यार्थियों के बावन, इनका जो अंक का औसत है वो बावन है, किंतु बाद में पता चला कि पद चौंसठ को गलती से छियालीस पढ़ा गया। मतलब जो चौंसठवां पद था उसको गलती से छियालीस पढ़ा गया। अंकों का सही माध्य ज्ञात कीजिए, मतलब अंकों का सही एवरेज ज्ञात कीजिए। अब देखो कैसे करना है, बहुत आसान ट्रिक से मैं आपको बताने वाला हूँ क्या करना है आपको। अब इसको गलती से चौंसठ की जगह पर छियालीस पढ़ा गया, तो गाइज कितना कम पढ़ा गया, जब आप लोग चौंसठ में से छियालीस घटाओगे तो यह आएगा अठारह, इतना ही तो कम पढ़ा गया। अब इस अठारह का औसत निकालोगे किसके हिसाब से, छत्तीस विद्यार्थियों के हिसाब से। तो छत्तीस से इसे भाग देंगे तो कितना आएगा, यह आएगा आपका एक बटा दो, तो यह आ जाएगा पॉइंट फाइव। और जो हमारा टोटल एवरेज है वो कितना है, बावन। अब बावन में हम क्या ऐड कर देंगे, ये पॉइंट पाँच, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। यही आपका करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। तो गाइज आपको इतना काम करना था, आपका आंसर आ जाएगा। आपको पूरा करने की, चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पेन भी उठाने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ आप, आप अपने मन में कर सकते हो। मन में कैसे करोगे, एक बार मैं ये भी बता देता हूँ मन में कैसे करोगे। इन दोनों में अंतर कितना है, अठारह का, इतना कम पड़ा गया किसके हिसाब से, इनका औसत निकालेंगे छत्तीस, मन मन में कितना आ जाएगा, एक बटा दो, एक बटा दो को क्या लिख सकते हैं, पॉइंट फाइव। औसत क्या था, बावन, इसमें जोड़ देंगे डायरेक्ट मन में, यह आ जाएगा आपका फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। अगर आपको दोस्तों ट्रिक पसंद आए लाइक करके जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देख लेते हैं अगली ट्रिक क्या होगी। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों ये ट्रिक ऐसी है, आप जितने भी अब एग्जाम दोगे, कोई भी एग्जाम हो आपका, एसएससी सीएचएसएल का हो, आपका ग्रुप डी का हो, यूपीएसआई का हो, एमपी पुलिस का हो, हरियाणा पुलिस का हो, सभी में ये आपके कॉन्सेप्ट काम आने वाले हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिक है आपकी। आगे बढ़ लेते हैं, अगली ट्रिक भी देख लेते हैं। ट्रिक नंबर चार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ बढ़इयों ने एक काम नौ दिन में कर देने का वचन दिया, परंतु उनमें से पांच अनुपस्थित रहे। शेष आदमियों ने काम कितने दिन में खत्म किया? बारह दिन में। तो टोटल बढ़इयों की संख्या बतानी है। अब देखो, आप मन मन में सोच लो वे टोटल बढ़ई कितने थे, एक्स, ठीक है, और इन्होंने कितने दिन में काम किया? नौ दिन में। और जो नौ दिन में काम करने का वचन किया, लेकिन इनमें से पांच अनुपस्थित रहे, तो पहले एक्स थे, इनमें से पांच कम हो गए। अब कितने दिन में काम किया इन्होंने? बारह दिन में। बस आप इसको सोल्व करना है, ठीक है। इसको सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, इधर आएगा नाइन एक्स, इधर बनेगा गुणा करने के बाद अंदर बारह एक्स माइनस साठ। जब आप इसको सोल्व करोगे तो क्या आएगा, ये इधर आएगा माइनस के तीन एक्स बच जाएगा, क्योंकि दोस्तों बारह में से तीन नौ जाके तीन बचेंगे और इधर माइनस का साठ रहेगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस। तो दोस्तों यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको इतना काम करना था, बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल कर सकते थे, ठीक है। I think आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट ये आपके कॉन्सेप्ट है। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट डेली पढ़ लिया, आपका कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम निकल जाएगा। आगे देख लेते हैं। एक दोस्तों ये भी मैं आपको लॉजिक से बताने वाला हूँ, इसको थोड़ा ट्रिकी वे में देखेंगे ध्यान से। 100 किलोमीटर की यात्रा में कार की गति 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देने पर यात्री का समय 30 मिनट कम हो जाता है। कितनी बढ़ा देने पर? 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तो कार की प्रारंभिक गति क्या होगी? देखो हम इसको ऑप्शन से करेंगे। देखो आपका स्पीड इक्वल टू, मन में सोचना है, speed equal to distance upon time होता है और time equal to distance upon speed होता है, यह आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मतलब time equal to distance upon speed, ठीक है। अब देखो हम इसमें से ये वाला ऑप्शन उठाते हैं, ठीक है। अब टाइम निकालने के लिए क्या करेंगे, सौ बटे चालीस करेंगे, क्योंकि टाइम निकालना है, हमारा दूरी ये है और हमारी गति ये है, ठीक है। तो यह आएगा आपका, काटने के बाद में आएगा पाँच बटे दो। पाँच बटे दो को क्या लिख सकते हो, दो पॉइंट पाँच। दो पॉइंट पाँच का मतलब होता है दो घंटा तीस मिनट, यही तो होता है। अब देखो आपको क्या पता चला, यहां तक आप लोगों को पता चला क्या, दो घंटा तीस मिनट हमें किस पे करने पे आया, इस पे करने पे आया, दो घंटा तीस मिनट। अब इसने बोला है दस किलोमीटर इसकी स्पीड बढ़ा दी जाती है, दस किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड बढ़ा दी जाती है, यानी पहले स्पीड अगर चालीस थी अब कितनी होगी पचास, दूरी तो वही रहेगी सौ, लेकिन चालीस से बढ़कर स्पीड कितनी होगी पचास, पचास से भाग देंगे ये आएंगे आपके दो घंटे। ठीक है, अगर हमारा लॉजिक फिट बैठ गया तो यही राइट आंसर हो जाएगा। तो अब दो घंटे दो घंटे आ रहा है, कितना कितने की कमी हुई, तीस मिनट की, यही हमें बोला गया है, यानी इसके अकॉर्डिंग हमारा कॉन्सेप्ट यहाँ पर फिट बैठ रहा है। तो दोस्तों आपका राइट आंसर किसके साथ चला जाएगा, ए ऑप्शन। इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारी सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई तो दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है, ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको ट्रिक पसंद आई कमेंट करके बताना, वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, और मुझे ये बताना आगे भी आपको ऐसी ट्रिक चाहिए, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग आगे भी ऐसी ट्रिक चाहते हो और 2021 में अपना सिलेक्शन लेना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हो। ठीक है गाइस, तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी ट्रिक मैं आगे भी लेकर आऊँगा, आप लोग कमेंट करके बताना कि सर ऐसी ट्रिक आगे भी लेकर आना। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, आपका दिन शुभ हो। Okay bye bye.